असलाम अलेकम दोस्तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है केज में हांडी की सही जगा आज मैं आपको बताऊंगा के हांडी की सही जगा कौनसी होती है दोस्तो जब तक हांडी को आप सही जगा पर नहीं लगाएंगे पेर ब्रीड नहीं करेगा बहुत सारे दोस्त ये गलती करते हैं और इनके पेर ब्रीड नहीं करते हैं दोस्तो अगर आपने सिंगल पेर केज लगाया हुआ है तो हांडी को केज के तकरीबन सेंटर में लगाए यहां लगाने से परिंदा इसमें असानी से आ जा सकेगा अगर आपने हांडी को चट के साथ लगा दिया तो परिंदा उपर बहुत कम जाएगा और हांडी को बड़ी देर से पकड़ेगा जिससे पेर ब्रीड देर से करेगा या शायद करेगा ही नहीं अगर आपने हांडी को बहुत नीचे लगा दिया तो परिंदा इस जगा को गयर मेफूल समझेगा और ब्रीड नहीं करेगा याद रखें, हांडी को हमेशा तक्रीबन सेंटर में लगाए ताकि परिंदा हर वकत हांडी के पास रहे इससे ये होगा कि परिंदा इसे बहुत जल्द पकड़ लेगा और ब्रीड कर लेगा प्रिंदों से मतलग किसी भी किसम की मालूमात के लिए मुझे मैसेज करें इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें ताके हमारी होसला अफजाई हो और हम आपके लिए यूँ ही अच्छी अच्छी वीडियो लेकर रहते रहें दौाओं में याद रखे आपका दोस्त बसीम अल्ला आफिस